Hello my dear friends, welcome to Anupama's world. Friends, आज मैं लेके आई हूँ पके हुए केले की बहुत ही इंटरेस्टिंग सी और हेल्दी सी रेसिपी, जो कि है पके हुए केले की बर्फ़ी। इसको आप हलवे के रूप में और बर्फ़ी के रूप में कैसे भी खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी होती है। पके हुए केले rich in antioxidant which is beneficial in preventing और delaying cells damage in one's body. Body के डिलेइंग सेल्स डैमेज होने से भी हमें बचाता है और इजी टू डाइजेस्ट होता है। बहुत ही ज़्यादा हेल्दी रेसिपी है फ्रेंड्स। इसको हमने बनाया है बहुत ही आसानी से और सिंपल से इंग्रेडिएंट्स के साथ। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन भी प्रेस कर देना ताकि मेरी आने वाली नई वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो देखिए, तोड़ने में मैं दिखा रही हूँ, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है, सुपर सॉफ्ट ये banana ki barfi बनके तैयार है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, दो मीडियम साइज़ के मैंने यहाँ पे बनाना ले लिए हैं। ओवर राइप बनाना है और इनको कोई खाना पसंद नहीं करता है और इसकी रेसिपी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। और साथ ही एक बोल मैंने जैगरी पाउडर लिया है, एक बोल आटा है और 1/4 कप इसमें वाटर लिया है और थोड़ा सा घी लगेगा और थोड़े से ड्राई फ्रूट्स हैं। तो सबसे पहले जैगरी पाउडर में पानी मिला के रख देंगे ताकि ये अच्छे से मेल्ट हो जाए। हमें इसमें एक भी गुठली नहीं चाहिए, बहुत अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। आप यहाँ पाउडर शुगर का भी ऐड कर सकते हैं। तो सबसे पहले कढ़ाई में डाल लेंगे 1/4 कप घी और 1 कप आटा डाला है यहाँ मैंने। आटे को बहुत अच्छे से रोस्ट करेंगे, लगातार चलाते हुए हमें इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर कुक करना है और इसको लगातार चलाते रहना है, वरना ये तले में जाके लग सकता है और जल सकता है, जिससे इसका टेस्ट ख़राब हो जाएगा और कहीं से ब्राउन और कहीं से लाइट कलर आएगा तो बहुत बेकार लगेगा। थोड़े से ड्राई फ्रूट को भी हम देसी घी में इस तरह से रोस्ट कर लेंगे। रोस्ट करे हुए ड्राई फ्रूट का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है, क्रंची सा टेस्ट आता है मिठाई में, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी बन के तैयार होते हैं। ये देखिए, रोस्ट हो गए हैं हमारे काजू बादाम और यहाँ पे हलवा का आटा भी हमारा बहुत अच्छे से रोस्ट होके ब्राउन हो गया है और ये हमारा कितना अच्छा दानेदार आटा हो गया है। अब यहाँ पे जो बनाना लिए थे ना, उनको कट करके एक ब्लेंडिंग जार में डाल लेंगे और इसको ब्लेंड करके एक प्यूरी बना लेंगे। तो यहाँ पे बनाना की प्यूरी बना के हम तैयार कर लेंगे, जिसको हम अपने आटे में ऐड करेंगे। ये देखिए, बनाना की प्यूरी भी बनके तैयार हो गई है। इसको रख लेते हैं साइड में और जैसे ही आटा हमारा भुन जाएगा, लगातार चलाते हुए हम इसे भून रहे हैं। देखिए कितना अच्छा दानेदार टेक्सचर आ गया है, भुन गया है हमारा। अब हमने इसमें बनाना की प्यूरी ऐड कर दी है और ये प्यूरी ऐड करते ही एकदम से इकट्ठा होने लगेगा। तो हमें इसका ध्यान रखना है, लगातार चलाते रहना है, इसको बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है और गैस का फ्लेम बिल्कुल लो मीडियम रखना है।
और लगातार चलाते हुए हम इसे भून लेंगे ताकि केले का कच्चा सा टेस्ट हट जाए। और यहाँ पे हमने अपनी एक टिन तैयार कर लिया है, इसमें बटर पेपर लगा लिया है बर्फ़ी जमाने के लिए। तो इसमें हम बर्फ़ी सेट करेंगे। और अब यहाँ पे जैगरी पाउडर जो हमने मेल्ट करके रखा है ना पानी में घोल के, उसको भी हम ऐड कर लेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। और इसको मिक्स करते ही ये हमारा एकदम से डो की फॉर्म में आने लगेगा। तो हमें इसे लगातार चलाते हुए इस तरह से भूनना है। साथ ही ड्राई फ्रूट को हमने चॉप कर लिया था, ड्राई फ्रूट ऐड कर लेंगे इसमें। और ये अब लगातार 2 से 3 मिनट और चलाएंगे। थोड़ा सा देसी घी डालेंगे, अच्छी सी शाइन आ जाएगी इसमें और बहुत ही जल्दी टेस्टी ये हमारी banana ki barfi बनके तैयार हो गई है। थोड़ा सा घी और ऐड किया है हमने अच्छी सी शाइनिंग के लिए इसमें। और ये हमारा डो की फॉर्म में अच्छे से जम गया है। अब इसको हम अपनी टिन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और इसको इस तरह से स्पैचुला से प्रेस करते हुए लगातार और एक फाइन सी शेप दे देंगे। ना ही ज़्यादा पतली लेयर बनाएंगे और ना ही ज़्यादा मोटी, एक स्क्वायर सी शेप बना के तैयार कर लेंगे हम इसकी। ये देखिए हमने एक बर्फ़ी की शेप की स्क्वायर सी शेप बना के तैयार कर ली है अपने डो से। और अब इसको जमने के लिए फ्रिज में रख देंगे। थोड़े से ड्राई फ्रूट से ऊपर से गार्निश करेंगे और इसको फ्रिज में 1-2 घंटे के लिए सेट होने के लिए छोड़ देंगे। आप चाहो तो इस तरह से देखिए हलवे के रूप में भी इसे खा सकते हो। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है ये बनाना और आटे का हलवा, बहुत ही ज़्यादा यम्मी है, हेल्दी है। बनाना में अपने बहुत सारे गुण होते हैं, एंटीऑक्सीडेंट होता है और रिच इन फाइबर और कैल्शियम से भरपूर मात्रा में होता है इसमें। तो फ्रेंड्स इसको जमने के लिए फ्रिज में रख देते हैं। तब जब ये जम जाएगी तो हम इसको निकालेंगे और कट करके दिखाएंगे। तो फ्रेंड्स देखा आपने, बनाना से बहुत ही इंटरेस्टिंग सी रेसिपी बनके तैयार हो जाती है। देखिए जम के तैयार हो गई है हमारी बर्फ़ी। इसको अब हम निकाल लेते हैं और कट करेंगे इसको स्क्वायर शेप में। आप जिस मर्जी शेप में आप इसको कट कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा काटने से ही आपको पता चल रहा होगा इतनी सुपर सॉफ्ट और हेल्दी सी बर्फ़ी बनके हमारी तैयार हुई है, जो मुंह में जाते ही घुल जाती है। तो फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी banana ki barfi हमारी तैयार है। Over ripe banana ki barfi easy to digest and healthy तो है ही। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आप सबको मेरी ये वीडियो? I hope आप सबको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर कर देना और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो फ्रेंड लीजिए, रेडी हो गई है हमारी 2 in 1 recipe banana ki barfi और बनाना का हलवा। बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और हेल्दी रेसिपी है फ्रेंड्स। कैल्शियम, आयरन, कैल्शियम से भरपूर है। तो फ्रेंड्स एक बार आप भी इस तरह से ओवर राइप बनाना से ये बर्फ़ी बना के ट्राई कीजिए। I hope आप सबको अच्छी लगी होगी मेरी वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.